हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है TRISHAKTI ACADEMY में। और आज हम जानेंगे उत्तराखंड पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2021 के लिए most important previous year questions, जो आपके मॉक टेस्ट भी हैं, जो हम आपके लिए लेकर आए हैं मॉक टेस्ट 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके रहेंगे मैथमेटिक्स के, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के और बायोलॉजी के 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। देखिए हम आपको रोज़ यहाँ पर प्रोवाइड कराएँगे, इसकी पीडीएफ भी आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जो एग्जाम में देखिए 100% आएँगे स्टूडेंट। अब आपको पता है, देखिए आपको एग्ज़ाम की डेट हमने बता दी है कि 28 और 29 अगस्त को आपका एग्ज़ाम होगा। जो ई ग्रुप के हैं उनको भी हमने डेट बता दी है, ए ग्रुप के, पी ग्रुप के और एम ग्रुप के जितने भी ग्रुप हैं उनकी एग्ज़ाम डेट आ चुकी है। एडमिट कार्ड 17 से डाउनलोड करने हैं आपको। पर अब आपको पढ़ाई करनी है, क्योंकि देखिए अब आपका एग्ज़ाम देखिए बहुत ही जल्द हो जाएगा, लगभग 2 हफ्ते आपके पास अब बचे हुए हैं तैयारी करने के लिए। तो आप डेली जुड़ जाइए हमारे साथ, इसी तरीके से आप तैयारी कीजिए। जितने भी यहाँ पर देखिए जुड़े हैं स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स आप भी यहाँ पर कमेंट करने की कोशिश करें, इन क्वेश्चन को आप सॉल्व करने की कोशिश करें तुरंत, क्योंकि एग्ज़ाम में भी आपको जल्दी से जल्दी क्वेश्चंस करने हैं। आपको वहाँ पर देखिए ज़्यादा देर नहीं लगानी है, तुरंत वहाँ पर भी आपको क्वेश्चन करने हैं। और हम आपके लिए देखिए रोज़ जब तक आपके एग्जाम होते हैं 30 most important previous year questions की देखिए यहाँ पर सीरीज़ लेकर आ रहे हैं, जिससे आपके देखिए मैक्सिमम कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएँगे। और आप जी प्लेलिस्ट पर जाकर सारे कॉन्सेप्ट वीडियोज़ भी देख सकते हैं अगर आप नए हैं स्टूडेंट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। तो पहला क्वेश्चन मैथमेटिक्स का आप देख सकते हैं। मैथमेटिक्स का पहला क्वेश्चन है, आपको tan minus one fifty degree की वैल्यू बतानी है। तो देखिए इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे स्टूडेंट। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर इसको सॉल्व करता हूँ, तो आप माइनस इसमें से बाहर ले लेंगे तो ये आ जाएगा आपका tan one fifty degree, tan one fifty degree आएगा। अब देखिए टेन वन फिफ्टी डिग्री को हम लिख सकते हैं student tan ninety plus sixty degree लिख सकते हैं, और बाहर आप माइनस का निशान रख दीजिए, बिल्कुल लिख सकते हैं। टेन नाइन्टी प्लस थीटा, तो देखिए टेन नाइन्टी प्लस थीटा ये आपका हो जाएगा cot, cot sixty degree, cot sixty degree हो जाएगा। और सेकंड क्वाड्रेंट में आपको पता है कॉट नेगेटिव का होता है, तो यहाँ पर ये माइनस माइनस बाहर प्लस हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर कॉट 60 का मान रखना है स्टूडेंट, और कॉट 60 का मान आपको पता है, कॉट 60 का मान आपको देखिए स्टूडेंट पता होता है, जो कॉट 60 है उसकी वैल्यू यहाँ पर कितनी होगी student, one upon root three, one upon root three होती है। कितनी होती है student, one upon root three होती है। तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा स्टूडेंट, सी आएगा वन अपॉन रूट थ्री। ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपको ये नहीं पता कि टेन वन फिफ्टी की वैल्यू कैसे निकालेंगे, अगर आपको 90 से ऊपर एंगल निकालने नहीं आ रहे हैं अभी, तो आप जाकर हमारे चैनल की जी प्लेलिस्ट में जाकर कॉन्सेप्ट की वीडियो देखिए, जिसमें हमने आपको ये बताया है। इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं स्टूडेंट, तो आप इसको अच्छे से कर लीजिए। इसको इरेज कर देते हैं। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर करते हैं। देखिए 6 मीटर ऊंचे पेड़ की छाया, देखिए 6 मीटर ऊंचा पेड़ है स्टूडेंट, छः मीटर ऊंचा पेड़ है, छः मीटर ऊंचा पेड़ है स्टूडेंट की छाया, ये यहाँ पर इसकी छाया है दो रूट तीन मीटर, दो रूट तीन मीटर। अब ये है सूर्य का उन्नयन कोण क्या होगा, यानी angle of elevation of sun. यहाँ पर देखिए तो आपको ये एंगल यहाँ पर बताना है। तो ये सिंपल क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको परपेंडिकुलर दिया है और बेस दिया है, यानी हाइट दी है और बेस दिया है। तो आप इसमें क्या लगाएंगे, टेन, टेन आप लगाएंगे यहाँ पर टेन थीटा बराबर आपका परपेंडिकुलर क्या है छः बट्टे में दो रूट तीन, छः बट्टे में दो रूट तीन, ये आपका आएगा तीन बट्टे रूट तीन, ये आपका आएगा स्टूडेंट टेन थीटा आपका हो जाएगा। यहाँ पर इसको इरेज करता हूँ इस तरीके से, टेन थीटा बराबर होगा छः बट्टे यानी तीन बट्टे रूट तीन हो जाएगा। रूट तीन को ऊपर नीचे आप गुणा कर दें, रूट तीन को ऊपर नीचे स्टूडेंट आप यहाँ पर गुणा करेंगे तो यहाँ पर आपका क्या आएगा, देखिए तीन रूट तीन आएगा, यहाँ पर तीन रूट तीन आएगा। आपका क्या आया था, तीन रूट तीन आया था। तो आपका यहाँ पर जो आंसर होगा स्टूडेंट, यहाँ पर आपका देखिए नीचे तो आ जाएगा तीन और ऊपर आ जाएगा तीन रूट तीन। अब देखिए तीन से तीन कट गया, अब टेन थीटा कितना आया, रूट तीन, और टेन थीटा की वैल्यू रूट तीन कब होती है, साठ पे। कितने पे होती है, साठ पे। तो यहाँ पर angle of elevation of sun क्या आएगा, साठ आएगा। I hope आप सबने कर लिया होगा। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट बहुत ज़्यादा देखिए पूछे जाते हैं, बहुत ज़्यादा इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे एंगल ऑफ एलिवेशन से। अब देखिए पाई रेडियन बराबर आपको बताना है क्या होगा। तो आपको पता है जो पाई रेडियन बराबर होता है वो तो 180 डिग्री। अगर आपको बोले कि पाई बाय टू कितना होगा तो होगा 90 डिग्री। ये मैंने आपको सब बता रखा है, तो आप ट्रिग्नोमेट्री वाली वीडियो में जाकर अच्छे से इसको समझ सकते हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या आएगा स्टूडेंट, पाई रेडियन बराबर 180 डिग्री, पाई रेडियन बराबर 180 डिग्री, यानी जो पाई रेडियन होता है वो किसके बराबर में होता है, 180 डिग्री के बराबर में होगा। किसके बराबर होगा, 180 डिग्री के। I hope आपने भी कर लिया होगा, क्योंकि अब देखिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं एग्जाम के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको यहाँ पर स्टूडेंट देखिए इस वाले क्वेश्चन में, ये जो क्वेश्चन है इस वाले क्वेश्चन में आपको क्या करना है, हेमिस्फीयर का यानी अर्धगोले का समस्त पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको बताना है। तो जो अर्धगोला होता है देखिए स्टूडेंट, जो आपका अर्धगोला होता है इसका टोटल सरफेस एरिया, इसका टोटल सरफेस एरिया होता है student three pi r square. कितना होता है student, three pi r square होगा। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं student, lower limit of twenty से तीस, यानी बीस से तीस के बीच में आपको लोअर लिमिट बतानी है। तो देखिए ये अपर लिमिट होती है तीस और ये आपकी लोअर लिमिट होगी, यानी ये आपकी निम्न सीमा है, ये उच्च सीमा है अपर लिमिट। तो यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, लोअर लिमिट पूछी है। तो लोअर लिमिट क्या आएगा, ट्वेंटी। क्या आएगा, ट्वेंटी आएगा स्टूडेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। When we we move away from magnetise wire, magnitude of magnetic field, जब हम चुंबकृत तार से दूर जाते हैं, यानी एक यहाँ पर क्या है आपका एक मैग्नेटिक फील्ड है, मानिए ये आपकी कोई चुंबक है, ये आपकी इस तरीके से कोई चुंबक है, इस तरीके से ये आपकी यहाँ पर ये कोई चुंबक है, इतनी आपकी ये कोई चुंबक है स्टूडेंट। इसके दो आपको पता है इसके पास क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड होगा, इस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड होगा। ये दोनों लाइन कभी आपस में क्या इंटरसेक्ट नहीं करेंगी, इस तरीके से आपको बनाना है। तो जब आप इस मैग्नेटिक फील्ड से दूर जाएंगे तो इसका जो क्या है मैग्नीट्यूड, इसका परिमाण कम होता जाएगा। तो आंसर क्या आएगा, घट जाता है। आंसर क्या आएगा, घट जाता है। जब हम चुंबकीकृत तार से दूर जाते हैं तो इसका चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, घट जाता है। यूनिट आपको बतानी है यहाँ पर स्टूडेंट मैग्नेटिक फील्ड की, चुंबकीय क्षेत्र की यूनिट क्या होती है। देखिए पहला ऑप्शन है वेबर मीटर स्क्वायर, दूसरा है वेबर, तीसरा है वेबर मीटर, या चौथा है यहाँ पर वेबर पर न्यूटन। तो आप बताइए इसका आंसर। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर इसका आंसर क्या आएगा, वेबर पर मीटर स्क्वायर, ये यहाँ पर इसका आंसर आएगा। फिजिक्स के क्वेश्चन है ये। घरों में भूसंपर्क तार का रंग कैसा होता है, इन हाउसेज आएगा, यहाँ पर इंग्लिश में हाउस लिख रखा है, इसको सही कर लेंगे आप। घरों में भूसंपर्क तार का रंग कैसा होता है, अर्थ वायर का रंग होता है ग्रीन, कैसा होगा, ग्रीन होगा। निम्न में से किसका झटका अधिक खतरनाक है, एसी का, डीसी का, दोनों का, या इनमें से किसी का नहीं। तो देखिए एसी हो चाहे डीसी हो, दोनों अगर करंट लगेगा तो झटका दोनों का हानिकारक होगा। तो आंसर यहाँ पर आएगा both A and B. Answer आएगा student both A and B. Major component of biogas, biogas का मुख्य अवयव क्या होता है, मीथेन। ये सभी आपको पता होना चाहिए, जिसमें आपका टाइम नहीं लगता है तुरंत आप उनको कीजिए, ज़्यादा टाइम वेस्ट आपको नहीं करना है। जैसे ही आपके एडमिट आएंगे, आर्ट कार्ड आएंगे, उसमें नेगेटिव मार्किंग का क्या सीन है वो भी हम आपको बताएंगे सत्रह तारीख को जब आपके एडमिट कार्ड आएंगे। आप प्रैक्टिस करिए दबा के स्टूडेंट्स। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है अटोमिक नंबर ऑफ सिलिकॉन, यानी सिलिकॉन का अटोमिक नंबर आपको बताना है। देखिए स्टूडेंट, तो I hope आप सभी को देखिए अटोमिक नंबर अच्छे से पता होंगे, अटोमिक नंबर स्टूडेंट आपको अच्छे से पता होंगे, तब आप देखिए इनके आंसर दे सकते हैं। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पर इसका आंसर क्या आएगा, चौदह। आपको पता है देखिए बारह किसका होता है, मैग्नीशियम का, चौदह किसका होगा यहाँ पर आपके सिलिकॉन का होगा। किसका होगा, सिलिकॉन का। तो चौदह यहाँ पर आंसर आएगा। देखिए आपको दिख नहीं रहा होगा पर आपको क्वेश्चन पता चल गया है कि जो सिलिकॉन होता है इसका अटोमिक नंबर, सिलिकॉन का अटोमिक नंबर कितना होगा, चौदह होता है। बारह किसका होगा, मैग्नीशियम का होगा। ये सिंपल चीज़ें हैं स्टूडेंट, ये आपको पता होनी चाहिए, ये सिंपल चीज़ें हैं, आपको पता होना चाहिए। फास्फोरस का पंद्रह, फिर सल्फर आपको पता होना चाहिए सत्रह क्लोरीन, ये सब आपको स्टूडेंट पता होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। वाइट फास्फोरस, देखिए जो सफ़ेद फास्फोरस को सामान्यतः किस में रखा जाता है? एयर में, वाटर में, ऑयल में या मरकरी में? तो आंसर आएगा पानी में। आंसर क्या आएगा? पानी में आएगा। प्योर फॉर्म ऑफ आयरन, जो लोहे का शुद्धतम रूप होता है वो क्या होता है? Cast iron, pig iron, wrought iron या स्टील? तो आंसर आएगा रॉट आयरन। जो शुद्धतम रूप होता है लोहे का वो क्या होगा? रॉट आयरन होगा। निम्न धातुओं में से कौन सी धातु प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है? सोडियम, गोल्ड, पोटेशियम या एल्यूमिनियम? तो आंसर आएगा सोना जो होता है प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाया जाता है। अमलगम किसकी मिश्र धातु होता है? अमलगम होता है मरकरी का मिश्र धातु। किसका होता है? मरकरी का मिश्र धातु होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे हम आ चुके हैं। फिजिक्स का क्वेश्चन है, मोटर गाड़ी में पीछे से आती हुई ट्रैफिक देखने के लिए उत्तल दर्पण प्रयोग किए जाते हैं, क्योंकि देखिए उत्तल दर्पण क्यों इस्तेमाल किए जाते हैं गाड़ियों में? रियर व्यू देखने के लिए, पीछे का जो व्यू होता है, जो क्राउड होता है वो देखने के लिए गाड़ियों में उत्तल यहाँ पर दर्पण लगता है। क्यों लगता है? वो एक आवर्धित प्रतिबिंब बनाते हैं? बिल्कुल नहीं। They form erect and diminished image. वह हमेशा सीधा और छोटा, देखिए वह कैसा बनाता है? सीधा बनाते हैं, क्योंकि जो पीछे से आपकी गाड़ियाँ आ रही हैं आपको पता चलना चाहिए वो सीधी गाड़ी है, बिल्कुल सीधा आपको दिखना चाहिए शीशे में, और छोटा प्रतिबिंब, और वो आपको छोटी नज़र आती है पीछे को। तो यहाँ पर आंसर बी आएगा कि वहाँ पर कौन सा दर्पण आपका लगाया जाता है? कौन की कॉन्वेक्स, कौन सा दर्पण लगाया जाता है स्टूडेंट? यहाँ पर, यहाँ पर कॉन्वेक्स मिरर आपका लगाया जाता है। चलिए आगे यहाँ पर बढ़ते हैं। When a red flower is seen through a glass, green glass, एक लाल रंग के फूल को हरे रंग के कांच से देखने पर, एक लाल रंग के फूल को हरे रंग के कांच से अगर आप देखेंगे तो आपको किस तरीके के दिखाई देगा? लाल दिखाई देगा, हरा दिखाई देगा? बिल्कुल नहीं दिखाई देगा लाल और हरा, पीला भी नहीं दिखाई देगा, आपको दिखाई देगा ब्लैक। तो ब्लैक जो है बिल्कुल सही उत्तर है। अगर आपने ब्लैक उत्तर दिया है तो बिल्कुल सही है। अभिसारी लेंस वह होता है जो, अभिसारी लेंस कौन सा होता है? देखिए जो किरणों को इकट्ठा करता है, अभिसारी, देखिए एक होता है अभिसारी, एक होता है अपसारी। अपसारी यानी जो फैलाता है, जो कन्वर्जिंग यानी कलेक्ट करता है, कन्वर्जिंग यानी कलेक्ट करने वाला। और यहाँ पर एक होता है कन्वर्जिंग, एक होता है डाइवर्जिंग, यानी जो फैलाता है उसे आप डाइवर्जिंग बोलेंगे स्टूडेंट। पानी से भरी बाल्टी के अंदर छड़ी मुड़ी हुई क्यों प्रतीत होती है? किसके कारण होती है? परावर्तन के कारण, आकर्षण के कारण, अपवर्तन के कारण या प्रत्याकर्षण के कारण। तो स्टूडेंट्स इसका यहाँ पर आंसर आएगा ड्यू टू रिफ्रैक्शन, अपवर्तन के कारण। किसके कारण स्टूडेंट? अपवर्तन के कारण। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। डीएनए का एक लख होता है, यानी मोनोमर ऑफ डीएनए।
ये बायोलॉजी के से क्वेश्चन है, एडेनाइन, न्यूक्लियोटाइड, आरएनए या साइटोसाइन। तो यहाँ पर आंसर आएगा न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड यहाँ पर आएगा student. Number of pair of sex chromosomes in human beings, यानी मनुष्यों में लिंगी गुणसूत्रों की जो जोड़े होते हैं कितने होते हैं। देखिए जो फीमेल होगा उसमें एक्स एक्स होंगे, जो मेल होगा उसमें एक्स वाई होगा। तो जोड़ा एक ही होता है, कितना जोड़ा होता है, जोड़ा एक ही होता है स्टूडेंट। तो आंसर एक आएगा यहाँ पर, ना कि आप तेईस या चौबीस लगा रहे हैं। इन्होंने पूछा सेक्स क्रोमोसोम, तो या वो फीमेल पे होंगे एक्स एक्स या मेल पर होंगे वाई वाई एक्स वाई, ये आपको ध्यान रखना है। थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, जो जैव अनुवांशिक का जो नियम है वो किसने दिया है यहाँ पर, जो जैव अनुवांशिक का जो नियम है वो किसने दिया है ये आपको बताना है। तो इसका आंसर आएगा चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन। क्या आएगा स्टूडेंट, चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन यहाँ पर आएगा। डी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है, डी ऑप्शन होगा ना कि सी, आंसर आएगा डी। क्या आएगा, D, Charles Robert Darwin. Mendel ने अपना प्रयोग किस पौधे पर किया था स्टूडेंट, मेंडल ने अपना प्रयोग किस पौधे पर किया था, मटर पर। ये आप सभी को पता होना चाहिए, आसान क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन भी आएंगे आपके एग्जाम में। देखिए अब यहाँ पर क्वेश्चन आ चुका है आपकी स्क्रीन पर, आपको बताना है। देखिए लॉग ए बाय बी है, ये मैं आपको करा चुका हूँ। लॉग में आपको जो स्टूडेंट लॉग का कॉन्सेप्ट समझना चाहते हैं ध्यान से सुनिए स्टूडेंट, जो स्टूडेंट लॉग का कॉन्सेप्ट समझना चाहते हैं कि लॉग वाले क्वेश्चन कैसे करेंगे, सेट का कॉन्सेप्ट समझना चाहते हैं, सेट का, ट्रिग्नोमेट्री का, trigono trigonometry, log set trigonometry, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट आपके थोड़े हाई लेवल के इलेवन ट्वेल्थ लेवल के क्वेश्चन आते हैं इसमें थोड़े बहुत, तो आपको ये कॉन्सेप्ट अगर जानना है तो आप जी प्ले लिस्ट पर जाकर देख लें, सर्च करें, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। कवर पेज में ही आपको दिख जाएगा log, log question, set, trigonometry, jeep, ji playlist आपको हमारे इसमें मिल जाएगा। जी प्ले लिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं, आप अच्छे से समझ जाएंगे स्टूडेंट। और आप अगर सौ सौ क्वेश्चंस की सीरीज़ लगाना चाहते हैं, अगर आप सौ प्लस क्वेश्चंस जो हैं वो फिजिक्स के करना चाहते हैं तो इस तरीके के क्वेश्चन भी हमने अवेलेबल करवा रखे हैं। सौ प्लस क्वेश्चन अगर आपको सिर्फ केमिस्ट्री के देखने हैं, सौ प्लस क्वेश्चन आपको सिर्फ बायो के देखने हैं, सौ प्लस क्वेश्चन आपको सिर्फ मैथ के देखने हैं, तो इस तरीके की सीरीज़ भी हम चैनल पर लेकर आ रखे हैं, वो भी आप देख सकते हैं स्टूडेंट रिवीजन के लिए। अच्छे क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा अच्छे क्वेश्चन, उनको आप बिल्कुल ट्राई कीजिए स्टूडेंट। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे लॉग ए बाई बी, जिन्हें आता होगा तुरंत आंसर देंगे C, log A minus log B, log A minus log B, ये यहाँ पर आंसर आएगा। Sine pi by two plus cos pi by two. अब जो टेंथ वाले स्टूडेंट हैं वो यहीं पर चकमा खा जाते हैं, उन्हें पता ही नहीं होता पाई बाई टू क्या। मैंने आपको बताया पाई अगर वन एटी डिग्री है तो पाई बाई टू कितना होगा, नाइन्टी डिग्री, बिल्कुल। तो आपको बताना है sine ninety degree plus cos ninety degree की वैल्यू आपको बतानी है स्टूडेंट। तो देखिए साइन नाइन्टी क्या होता है, वन होता है, और कॉस नाइन्टी क्या होता है, जीरो होता है। एक और जीरो कितना आएगा, एक आएगा। आंसर आएगा यहाँ पर बी एक, आंसर आएगा बी एक। तभी मैं आपको कह रहा हूँ ट्रिग्नोमेट्री, लॉग और सेट के कॉन्सेप्ट क्लियर कर लें बिल्कुल पहले से, बिल्कुल कॉन्सेप्ट पहले से क्लियर कर लें। मैं आपको यहाँ पर कट फॉरवर्ड बता देता हूँ कि लॉग से, ट्रिग्नोमेट्री से, ट्रिग्नोमेट्री से आपके पाँच, पाँच से छः क्वेश्चन आएंगे। पाँच से छः क्वेश्चन आते हैं मैथ में। पचास, आपको पता है पचास क्वेश्चन रहते हैं, पचास क्वेश्चन रहते हैं मैथ के, उसमें से पाँच से छः क्वेश्चन यहाँ से आएंगे आपके। दो तीन क्वेश्चन तो लॉग के फिक्स हैं, इसी प्रकार के आते हैं। यहाँ पर अगर कोई संख्या होती पाँच छः तब भी आप आसानी से बता देते। ट्रिग्नोमेट्री के भी इस तरीके से क्वेश्चन आएंगे, कुछ तो आसान वाले आएंगे जैसे आपको कहीं पर एंगल ऑफ एलिवेशन निकालना है, इस तरीके के क्वेश्चन आएंगे, और कुछ इस प्रकार के आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। तो आप अपना कॉन्सेप्ट ज़रूर मजबूत करें स्टूडेंट। ये आपको बताना है, यहाँ पर आपको वैल्यू बतानी है, ये वैल्यू आपको बतानी है यहाँ पर। कैसे करेंगे इसे, देखिए नीचे एलसीएम ले लें, एलसीएम is x Y और ऊपर क्या आएगा x square plus y square, ये तो आएगा। तो अब एक्स वाई का मान भी आपको पता है चार, और x square plus y square का मान भी पता है वो सत्रह। तो आंसर क्या आएगा स्टूडेंट, आंसर आएगा सत्रह बट्टे चार। इतना आसान क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। जितने क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं सारे इंपॉर्टेंट हैं स्टूडेंट्स। आप देखिए यहाँ पर एक और यहाँ पर आंसर आ गया। निम्न में से किस में कार्बोक्सिलिक वर्ग नहीं है? निम्न में से आपको बताना है किसमें कार्बोक्सिल, कार्बोक्सिलिक ग्रुप नहीं है, ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिए हैं आपको टार्टारिक एसिड, ये बिल्कुल कार्बोक्सिलिक एसिड होता है। पिक्रिक एसिड ये आपने नहीं सुना होगा, इसलिए ये जो नहीं सुना इसी पे आंसर लगा देंगे पिक्रिक एसिड, क्योंकि मेलानोइक एसिड में भी होता है और लैक्टिक एसिड में भी कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है स्टूडेंट, इसमें भी आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप होगा, तो इसमें सेकंड पे आप टिक कर दें। इन दी पीरियोडिक टेबल, आवर्त टेबल में किस तत्व का स्थान अनिश्चित है? वो है आपको पता है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन हैलोजन ग्रुप के भी देखिए आपको पता है इसकी बिहेवियर है, पहले पीरियड में भी ये रहता है अल्कलाई मेटल में, तो आपको पता है इसका दोहरा जो बिहेवियर होता है इसी के कारण जो इसकी पोजीशन है वो अनसर्टेन है, अनिश्चित है। जो आंट का स्टिंग होता है, जो चींटी का डंक होता है, इस तरह के क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं स्टूडेंट। चींटी के डंक में कौन सा एसिड होता है? तो आप सभी को पता है चींटी के डंक में मैथेनॉइक अम्ल होता है। कौन सा अम्ल होता है? मैथेनॉइक अम्ल होता है। एक्वारेजिया Contain three part of concentrated H C L. Aqua regia में तीन जो पार्ट होते हैं वो तो एच सी एल के होते हैं, पर बाकी किसके होते हैं? बाकी होते हैं एक पार्ट ऑफ, एक होता है एक पार्ट ऑफ एक अंश सांद्र एच एन ओ थ्री का होता है। एक पार्ट जो होता है वो सांद्र एच एन ओ थ्री का होता है। तो इस तरीके के देखिए आज हमारे थर्टी क्वेश्चंस यहाँ पर फिनिश हुए। इसकी पीडीएफ हम आपको देखिए अपने टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करवा देंगे, आप वहाँ पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और स्टूडेंट मैं आपसे एक रिक्वेस्ट यहाँ पर करूँगा स्टूडेंट, तो स्टूडेंट रिक्वेस्ट ये है कि देखिए आप ज़्यादा से ज़्यादा देखिए वीडियो को शेयर करें स्टूडेंट, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट आप वीडियो को शेयर करें, क्योंकि देखिए आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तक पहुंचाएंगे तो देखिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये चैनल से जुड़ पाएंगे। और देखिए प्लीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ जो पॉलिटेक्निक का एग्ज़ाम दे रहे हैं। प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है स्टूडेंट, हम आपके लिए यहाँ पर देखिए रोज़ यहाँ पर thirty plus thirty questions, thirty questions की आपको पता है मॉक टेस्ट की यहाँ पर सीरीज़ हमने स्टार्ट की है। इसको देखिए दो दिन हो चुके हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये मॉक टेस्ट यहाँ पर दिया है, उनके अच्छे मार्क्स यहाँ पर आ रहे हैं। एग्जाम में भी आपको इसी तरह के क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे मॉक टेस्ट, या आपके कब तक हम कराएंगे, एग्ज़ाम तक, अट्ठाईस तारीख तक, जब आपके यानी एग्ज़ाम होंगे अट्ठाईस तक, हम आपको अट्ठाईस अगस्त तक आपको ये मॉक टेस्ट की सीरीज़ देखिए कंटिन्यू रखेंगे। इससे आपकी देखिए बहुत हेल्प होगी। और स्टूडेंट मैं कहता हूँ अगर जो स्टूडेंट अभी कॉन्सेप्ट वीडियो देखना चाहते हैं, जैसे मैंने लॉग का बताया, क्योंकि लॉग क्लास टेंथ में नहीं होता, जैसे आपको ट्रिग्नोमेट्री के कुछ एडवांस कॉन्सेप्ट पढ़ने हैं तो वो देखिए हमने जी प्लेलिस्ट में डाल रखा है, जितना आता है आपके एग्जाम में, क्योंकि देखिए हम लोगों ने एग्जाम दिया है, हमें पता है किस तरीके का एग्जाम आएगा। तो इस तरीके से आप हमारी जी प्लेलिस्ट में जाकर प्लीज़ विजिट करें स्टूडेंट, और आप देख सकते हैं सारी वीडियोज़ यहाँ पर नाइन्टी लगभग वीडियोज़ हैं, आप देखिए वहाँ पर आपको देखिए बहुत हेल्प मिलने वाली है स्टूडेंट। तो अगर आपको कोई क्वेरी हो आज की वीडियो से तो आप प्लीज़ कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। आप हमें टेलीग्राम पर क्या करें, फॉलो कर लें, और इसकी पीडीएफ, पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर हमारे मिल जाएगी, पीडीएफ टेलीग्राम पर मिलेगी। कहाँ पर मिलेगी? टेलीग्राम पर। तो टेलीग्राम चैनल हमारा ये है, देखिए TRISHAKTI ACADEMY, आपको सर्च करना है टेलीग्राम पर, आपको हमारे चैनल का लोगो दिखेगा इस तरीके से ऊपर देखिए, तो आप हमें फॉलो कर लें, वहाँ पर हम आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे। अगर आपको कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट करें, और कल भी इसी तरीके से हम आपके लिए नए क्वेश्चन की सीरीज़ लेकर आएंगे, तो आप हमारे साथ बने रहिए। वीडियो को देखिए स्टूडेंट, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you very much.